हेलो बच्चों कैसे आप देखो आज हमें एक नया चप्टर शुरू करना है डिवेंचर्फ और डिवेंचर्फ पर बच्चे आज का जो टॉपिक हमारा है वह है इसू अफ डिवेंचर्फ लिखिये मेरे साथ इसू ओफ डिवेंचर्फ बहुत ही प्यारा टोपिक है बहुत ही प्यारा और बहुत ही सिंपल कुछ है नहीं से समझाने के लिए सरी क्या होता है बाद में पहले आप लिखो मेरे साथ टोपिक्स to be covered हमें इस चेप्टर में क्या पढ़ना है मैं क्या पढ़ाओंगा आपको तो पहला लिखेंगे आप यहां पे फर्स लिखेंगे issue issue for cash अगर डिवेंचेस issue किया cash के लिए second आपका है issue for consideration issue for consideration other than cash other than cash other than cash third लिखेंगे आप issued as collateral security collateral security collateral security fourth लिखेंगे आप यहां पे fourth लिखेंगे लिखना यहां पे fourth में interest interest on deventures deventures एक कर्ज है बचे जो हम public से लेते हैं तो उसमे interest payment करने की entry कैसे की जाएगी और पांचवे में हमें समझना यहां पे writing of writing of writing of discount discount अब लिख loss on issue of deventures सरी यह क्या है अभी बताऊंगा आप लिख दो पहले यहां पे हमें पहले पता अच्छे किस चेप्टर में पढ़ना क्या है मेरे पांच टोपिक के इसमें मास्टरी करनी है और एक बात और धाने करना है जितने कोश्रिस कराऊंगा उतने ही करना है कोई नए कोश्रिस करना है सब कुछ हम cover करेंगे इसके इंदर में आपको class पूरा focus करना है पांच टोपिक में issue of deventures को खतम करेंगे सब डिवेंचर क्या होता है देखो simple शब्दों में अगर बात की जाए ना डिवेंचर का दो मिन का समय लोगा मुझे पता आपको पता होगा इसके बारे में फिर भी तो देखो होता क्या है आप लिखना बंद करना X limited मानलो एक company है इन्होंने क्या-क्या अगर मानलो पब्लिक से यानि कि लोगों से सुपोज की 20 लैक्स का में बच्चे लोण लिया कर्च लिया तो जब ये company पब्लिक से लोण यानि की कर्च लेती है न तो पब्लिक कहते कि या ये जो 20 लैक्स हम आपको जो पाउंट दे रहे हैं इसका एक acknowledgement दो acknowledgement का मतलब कि हमें proof दो कि हमने आपको 20 लैक्स का लोन दिया है यानि कि आप हमें एक proof देजे कि आपने मुझसे 20 लैक्स का कर्च लिया है ये जो company है ना ये एक अपना कागश निकालती है जो अपने company का है और इस company पे इस कागश पे वो लिखके कहते हैं कि हाँ जी हमने आपसे 20 लैक्स का कर्च लिया है और इस कर्च पे मान लो हम आपको 15% के इसाब से interest पे करेंगे मान लो ये rate company to company vary करेगा तो मैं बच्चे कर्च है ना interest पे करना ही पड़ेगा में बच्चे ये जो acknowledgement है ये जो कागश है इसी कागश को हम क्या बोलते है deventures मतलब simple शब्दों की बात करें तो और ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ये तो common sense है कि अगर मान लो मैंने किसी से कर्च लिया है अगर मैंने किसी से कर्च लिया अगर कभी कहता है कि आपका मान लो कि 12% डिवेंचर 12% डिवेंचर अगर ऐसा कुछ दिख जाए बच्चे मान लो ये 5 लेक्स का है इसका मतलब कि पबलिक से हमने 5 लेक्स का कर्च लिया है और उस पे 12% की साबस्वम क्या करेंगे इंट्रेस्ट उनको पे करेंगे ये हमेशा आपका इंट्रेस्ट रेट होता है ये इंट्रेस्ट रेट होता है डिवेंचर से कर्ज है एक लाज़िती है मरे बच्चे जिसमें हमें क्या करना हो इंट्रेस्ट पे करना होता है तो मैं जो ये deventures issue कर रहा हूँ ना इसी की accounting हमें क्या करना यहां पर सिखना है इसकी accounting कैसे होती है पहला issue for cash डूसरा consideration other than cash का मतलब होता कि मान लो किसी से मैंने machine लिया building लिया और उस machine building के बदले में मैंने क्या-क्या उनको deventures दे दिया मतलब कर्श में लिया है हमने क्या-क्य deventures दे दिया third में collateral क्या होता मैं सिखाऊंगा interest जो पे किया जागा deventures पे उसकी accounting भी मैं सिखाऊंगा और writing of क्या है यह भी मैं सिखाऊंगा पहले मैं इसको हटाता हूँ और बिल्कुल slowly slowly simple simple शब्दों में मैं इस chapter को आपको समझाता हूँ मुझे पता है कि जैसे जैसे chapter च लिखे मेरे साथ यहां पर नया पेज लेंगे आप नया पेज और उपर में लिखेंगे issue for cash अगर deventures issue करते हैं cash के लिए मालो कंपनी को पैसे के requirement है तो उन्होंने क्या क्या पब्लिक से पैसे लिए पैसे cash और उसके बदले में deventures यानिके acknowledgement दिया तो इसकी entry हम कैसे करेंग करेंगे बच्चे सारे question करेंगे book का आप चिंता ना करो लेकि पहले ना आप आजो six number के अंदर में आप यहां पे solution कर रहे हैं मेरे साथ question number six का question number six का ध्याम से क्या बता रहा है पढ़ना जड़ा ध्याम से six में मेरे बच्चे मैंने 5 cases आपके लिए बनाए हैं तो six में पहले एक डिवेंचर मालो 100 रुपिज का है तो हमने पब्लिक को इसको 100 में ही बेचा है सो रुपे का डिवेंचर हमने सो रुपे के रेट से बेचा इसको बोलते पार तो बच्चे जड़ा बताओ यहां पर issue के टाइम पर entry क्या होगा मेरे बात ध्यान सुनना जब हमने अच्छे बताओ इसके बदले में कंपनी ने क्या दिया था कंपनी ने इशू किया है 9% डिवेंचर मतलब कंपनी के उपर जो लावलिटी क्रेट होगी मेरे बिच्चे उसका नाम है 9% डिवेंचर यह इंट्री आपका 1 लैक से हो गया issue के टाइम आपका issue के टाइम का तो ब और जो expenses हैं यह जब भी आपके increase करते हैं मेरे बच्चे जब भी आपके increase यानि के बढ़ेंगे एक नोट यह वायर फसर है हाँ जी यह हमारे जो assets होते हैं और expense जब भी आपका increase करता है तो हम general entry में डेविट करते हैं और जब भी यह आपका decrease करेंगे जब यह कम होते हैं तो हम इससे क्रेड करते हैं एक रूल आपने पहले सिखा होगा बच्चपन में डेविट वाट कमसिन क्रेड वाट गो जाट वह काम नहीं करना वह बहुत छोटे-छोटे बच्चे करते हम बड़े बच्चे होते हैं जी हमें ज्यादा हमें अपने concept पर focus करना होता है तो simple entry कोई अगर कोई कैपिटल है अगर कोई liability है या फिर अगर कोई आपका income हो जाए प्रोफिट हो जाए रिजर्व हो जाए कुछ भी मतलब balance sheet के जो liability side में होते हैं इनका increase करना इनका increase करना credit किया जाता है और इनका decrease करना decrease करना यहां पर debit किया जाता है बहुत simple तरीका है चार-पांच entry करेंगे तो आपको बाते समझ में आ जाएंगी asset side का कुछ भी बढ़ेगा तो debit करूँगा assets हो expense हो loss हो बढ़ना debit घटना credit and vice versa देखो न कंपनी के पास bank में पैसे आए हैं बच्चे assets बढ़ गया हमने क्या क्या डेविट किया आपका साथ ही साथ company पे liability बढ़ गई liability जब बढ़ेगी तो हम क्या करेंगे आपको यहां पर create करेंगे increase करना create तो आपने यह लिख दिया यह issue के time का entry हुआ बात समझ मारी है सरहां सर वो क्यों बता रहो हमें पहले से पता है तो अच्छी बात है जिन बच्चे को नहीं पता मैंने समझा दिया क्या गलत कर दिया बच्चे कौन सा गुना कर दिया मैंने यह issue के time का entry हुआ आउना देखते हैं कि जब redemption की बारी आई होगी at the time of redemption redemption का मतलब क्या होता है ज से 8 साल 10 साल 20 सारी बाते पहले स्टार्टिंग में डिसाइड हो जाती है कि डिवेंचर इशू कैसे होगा जी अगर उसका redemption करना है तो हम किस तरीके से करेंगे कब करेंगे सब डिसाइड हो जाता हमें उसमें भी नहीं जाना अब हम निमरिकली बात करें थियोरी में मैं अलग से आपके पास आउंगा आप चिंता नहीं करना कहता कि वन लैक के बतले में आप से वन लेक लिया है लेकिन कहता कि अब इसको हटाओ अब बताओ लाइबिलिटी जब डिक्रीज होगी तो हमें क्या करना पड़ेगा तो क्रेंट में जो था ना बच्छे आप इसको डेविट कर दो यह लाइबिलिटी आप क्या करना आपने भुक से हटा देना कहना कि वन लैक का जो डिवेंचर्स यानि की इसको हटा दिया और यह पैसा अब हमें इनके मालिक को देना है मेरे बचे जिन्होंने खरीदे थे ना मतलब जिन्होंने कर्श दिया था हम उन्हें बोलते हैं डिवेंचर होल्डर उन पबलिक को तो हमने क्या क्या वर्लैक बढ़ा दिया ध्यान सुनना यह लाइबिलिटी है बीइंग अमाउंट बीइंग अमाउंट डियू डियू टू डिवेंचर होल्डर मेरे बचे डिवेंचर होल्डर को डियू करने की एंट्री है डियू मतलब मुझे आपको पे करना है करना अभी पे नहीं किया पे करना है एक काम करना यह हमारी पहली एंट्री होगे इनको हमें debit करना होगा क्योंकि आपको मैं बता चुका हूं लावलिटी को कम करने के लिए आपको debit करना पड़ता है तो डिवेंचर होल्टर अकाउंट आपका debit हो गया वन लैक अमाउंट और हमने पेमेंट कर दिया ना बच्चे यहनी कि तू बैंक अकाउंट लिजे हमने कर्ज वापस कर दिया entry हमारी कम्प्लीट हो गई लिख दो narration यहां पे बिइंग अमाउंट पेड टू डिवेंचर होल्डर को हमने क्या क्या पे कर दिया और उस पेमेंट करने की हमने एंट्री आपको दिखा दी कुछ भी नहीं है चेप्टर बहुत सिंपल है यह हम बारवी क्लास से पढ़ते हैं आगे जितने भी कॉर्परेट अकाउंटिंग सब जगा हमारा चलता है तो कुछ बड़ी बात थोड़े है आप ले जिसकी कोपी कर लो यह सिक्स का आपका एपोइंट हो गया एपोइंट हो हो गया बच्चे सरहां जी आप फिर हम यहां पर बी पर आते हैं जड़ा देखते हैं बी पॉंट क्या बता रहा है ध्यान सुनना आपको अच्छा लगेगा कहता कि इसू ओफ वन लैक नाइन परसेंट डिवेंचर एट प्रीमियम फाइप परसेंट आपने जो डिवेंचर की टाइम के इंट्री क्या होगी तो नंबर वन में लिखेंगा आप यहां पर नंबर वन में आपने डिवेंचर इसू किया है एट फाइप परसेंट प्रीमियम पर इसू की बात करना तो बैंक अकाउंट आपका डेविट हो जाएगा है एंड तू आपने कहा कितना प्रसे कि देखो जी ऐसे तो एक डिवेंचर मेरा सो रुपे का है एक डिवेंचर सो रुपे का है लेकिन एक डिवेंचर जो सो रुपे का है इसके बदले में मैं आपसे एक सो पांच रुपे लूँगा ऐसा आपने कहा सरिक बावत हो कोई भी आदमी सो रुपे के समान का एक सो प काम करती है दो बात एक तो कंपनी का ब्रेंड कैसा है ब्रेंड अब सुचो ना टाटा कंपनी है मालो टा एक कंपनी में आपको दिखा रहा हूं टाटा और एक दिखा रहा हूं एक स्लिम्टेड इन्हों ने भी डिवेंचर इशू किया इन्हों भी अपना डिवेंचर इशू करूंगा क्योंकि ब्रैंड है इसको तो कोई जानता है नहीं वच्छे तो आपका जो जुखाव है ना आपका जो इंटरेस्ट है वो चला गया Tata कमपनी के तरफ में अब Tata कमपनी में बहुत लोग आते कि मुझे दो मुझे दो मुझे दो तो ये कंपनी आपके ना आपके इंट्रेस का फाइदा उठाती है वो कहते हैं मेरा एक डिवेंचर सो का है लेकिन हम आपको सो रुपे में नहीं देंगे हम आपको 105 रुपे में देंगे बस चाहिए तो आप ले लो तो पब्लिक सोच दिए कि आप 5 रुपया एक्सरा पेमेंट करके अगर मान लो यहां पे मेरा पैसा सेफ हो सकता है सेक्योर हो सकता है तो फिर मैं यहां पैसे लगाने के बजाए क्या गरेंगे जी टाटा कमपनी में लगाएंगे मेरे बचे पहला brand जो है वो आपके deventures को वो आपके shares को face value से ज़्यादा बेचने पर आपको मजबूर करता है और आपको purchase करने से यानि कि आप ऐसी company का 2-4 रुपे 10 रुपे मेहगा मिलता है तो भी आप सवान लेने को त्यार हो जाते हैं एक और भी रिजन बताता हूँ जड़ा सोचो द्यान से जड़ा सोचो मैं brand पर नहीं जाता brand की बात छोड़ो Tata कहता है कि 10% मेरा deventure है और यह कहता है कि देखो जी यह मैं ले लू मानलो reliance दोनों एक बड़े brand की बात करता हूँ इन्होंने भी 10% diventure आपका issue किया मुझे बता अब पैसा किसमें लगाओगे सर्थ दोनों का अच्छा brand है हम किसी में भी लगा सकते हैं ठीक बोला आपने दोनों brand अच्छे है किसी में भी लगा सकते हैं लेकि मेरे बच्चे देखो Tata ने क्या क्या यह कहता है कि देखो जी मैं तो 105 रुपे में दूँगा 108 रुपे में दूँगा जला बता आप 5 रुपे 6 रुपे एक्स्टा पे करके अगर 2% एक्स्टा रिटन पर एनम आपको मिलता है तो आप इनके diventures पर्षेज करगे कि नहीं करोगे सर करेंगे यही काम होता बच्चे तो company जो होती ना अपन करते हैं और आप पर्षेज भी करते हो तो खेर मैं मुद्धे पर आता हूं मैं क्या करता था पढ़ना फिर से पोइंट में पता नहीं कहां चला गया क्यों इतना समधा रहा हूं सिंपल से चेप्टर है बी में कहता है कि एक लाग के डिवेंचर इशू के आगे डिवेंचर करके आगे आप हमेशा उसकी फेस वेलु से एंट्री करोगे मतलब डिवेंचर जितने का है हमारा हमारा accounts कहता है अगर public से आपने face value से ज़्यादा पैसा लिया है अगर आपने public से face value को आपको अलग नाम से record करना पड़ेगा और वो पैसा आपको entry करते समय public को बताना पड़ेगा उनको बताना पड़ेगा कि हमने security premium के نाम से आप से पैसा लिया से ज्यादा पैशा लेते हो तो उनको एंटरी में भी आपको बताना पड़ेगा कि आप हमने आपको पैसा ज्यादा लिया है और जितना ज्यादा पैसा लिया सेंट तो वन लेका 5% कितना हो गया 5000 मुझे बताओ पब्लिक से वन लाइक यह प्लस फाइब टोटल हमने कितना लिया वन लाइक प्लस कोपी करें यहां दक आपका यह पहली एंट्री हो इसू के टाइम पर अब मैं आपको रिडंप्शन की टाइम की एंट्री बताना चाहता हूँ रिडंप्शन जब हमें पैसे वापस करने पब्लिक के जड़ा पढ़ो ना कोशन में जड़ा पढ़के मुझे बताओ पर करने की बात करा पार का मतलब करेंगे हम उतना ही पैसे वापस करेंगे, सुनना मेरी बात, इश्यू तो प्रीमियम पे हुआ था, लेकिन पहले से कमिटेड है कि जब पैसा वापस करूँगा, तो जितना आप से face value लिया था उतना ही वापस करूँगा, खेर जो कोशन बोलेगा वही काम करना पूरेगा बरे तो आप क्या करो, अब redemption के टाइम पे, ये 9% डिवेंचर की जो liability है ना, आप इस liability को हटा दो, यानि कि 1 लाइक रुपीज आप इसको debit करेंगे, और मुझे बताओ, अब ये पैसा मुझे किसको पे करना है, बोलो ना किसको पे करना है, सर डिवेंचर होल्डर को, यानि कि इ अगले एंट्री में क्या करो, डिवेंचर होल्डर जो है, डिवेंचर होल्डर, आप इनको debit कीजिए, यानि कि आप इनको हटाओ, और इनका पूरा का पूरा जो payment आपने commit किया था, यानि कि face value, वो पूरा का पूरा पैसा वापस कीजिए, to bank account, लिजे हमारी एंट्री हाँ पे complete हो गई, तो पहली एंट्री आपका issue के टाइम पे हुआ, redemption के टाइम पे हमने दो एंट्री पास किया, कोशन हमारे complete हो गया, एक बात धानकना, एक बात धानकना, लोग क्या बोलेंगे, मत सुलना, मैंने कहा कि जब issue के एंट्री कर रहे हो ना, तो सिब issue के बारे में कि फ़रा देया, ए और बी, तो मैं इसको मिटाता हूं and point number C पर आता हूं, मैं इसको मिटाता हूं and point number C पर आता हूं, आओ ज़ो देखता हूं कि point number C हमें क्या बोलने कि क्या कोशिश कर रहा है, अब दिखो नहां को अच्छा लगेगा, सुनो ध्यान से क्या बता रहाенा, प वन लेक 9% डिवेंचर एट डिसकाउंट ओफ 10% ध्यान समरे बच्चे कहता कि जो डिवेंचर इशू किया गया है वो 10% डिसकाउंट पर है रिडिमेबल कहता है कि एड़ पार रिपेबल यानि कि रिडिमेबल एड़ पार खेर मैं ज्यादा दिमांग नहीं लगाऊंगा पहल डिसकाउंट पर कोई क्यों डिवेंचर इशू करेगा वर बच्चे रिजन आप खुद सोच सकते हैं जरा मुझे बताओ सोचने का तरीका है एक है टाटा और एक है एक्स लिम्टेड इसने कहा मेरा डिवेंचर 12% डिवेंचर है यह कहता कि मेरा भी 12% डिवेंचर है बताओ पैसे इन भी चाहिए टो झाली आगे बड़ा होना और घुद्धां और पीछे करना है तो मुझे बताओ जब सभी लोग पैसा यहां लगा इस बिचारे का क्या होगा पता यह क्या करते thesis क्या इंधा करने के पब्ल्य को बोलते हैं कि या एक डिवेंचर मेरा 100 रुपे का है लेकिन मैं एक काम करता हूँ मैं आपको इसको 10% डिसकाउंट पर देने को त्यार हूँ मतलब 100 का समान है लेकिन मैं आपको 90 करेट से देने को त्यार हूँ मेरे बचे जो लोग इस ओफर को अच्छा समझते हैं रिस्क थोड़ा आप ले सकते हैं रिस्क भीर कर सकते हैं वो पैसा यहां पर लगाते हैं तो आप यह ना कहो कि डिसकाउंट पर इशु नहीं हो सकता है सब हो सकता है एक बात और मेरा थियोरी सेक्शन जो है उसमें मैंने सारी बाते आपको अलग से समझाई हुई है डिटेल में कै कैसे एसर लिखना है क्या मतलब निकल क्या आता है कितने मार्क सब बता है आपको बिल्कुल चीनता नहीं करना फिलाल निवेरिकली हम बातों को समझे की कोशिश कर रहें आपको थीक है निया आप धानदना यहां पर इशु कहता है कि डिसकाउंट पर पढ़ो ना कितना डि discuss Rapacerkaat कंपनी के लिए डिसकाउंट एक्सपेंज हें सिर्क्पनी के बढ़ना भी डिबीट होता तो बजबंद से सीकरों मैं क्यों समझारों समझ में नहीं आ रहा लेकि कोई वातनी में आपको बहुत छोटा बहुत प्यारा बच्चा समझ रहा हूं और सारी एंटरी समझा रहा हूं कि अगर डिवेंचर इशु हुआ डिसकाउंट पे तो आप इसको लिखते हैं डिसकाउंट डिसकाउंट ओन इशु लिखी यहां पर डिवेंचर मुझे यह बताईए जो डिवेंचर इशु हुआ इस कोशन में उसकी फेस वैल्यू कितनी है सर वन लैक आपने अभी अभी मेरे साथ कसम खाया था कि डिवेंचर के आगे हमेशा आप उसकी फेस वैल्यू को रिकॉर्ड करेंगे ठीक है मुझे बताओ अगर ते तो हमारा वन लैक का बढ़ा वन लैक अगेंस हमने नाइंटे लिया टेन थाउजन का हमने डिसकाउंट दे दिया लिजे इशु के टाइम की एंटरी कंप्लीट हो गई अब जड़ा आव मैं देखो यहां पे रिडंप्शन के टाइम पे हमारी एंटरी क्या बनती है देखो लेकिन आप चिंता नहीं करना जब हम पैसे आपको वापस करेंगे जब रिडिम करेंगे तो हंड्रेड यानि कि जो फेस वैल्य उतना ही पैसा वापस करेंगे तो ठीक है जी आव ना हम उसकी एंटरी कर लें रिडंप्शन के टाइम पर क्या होगा मेरी बात ध्यान सुनना रिडिमेबल कहता पार जला बता इसमें पार वैल्यू कितनी है पार यानि कि फेस वैल्यू सर वन लेक तो आप एक काम करना यह जो 9% डिवेंचर है ना बच्छे 9% डिवेंचर यह पूरे वन लेक से आप लाप्रिटी को वापस किजी इसको खतम करो और यह पैसा कहना कि यह जो हमारी बनेगी न अगले एंट्री अब इनका पेमेंड कर देंगे तो इन नेक्स्ट एंट्री यह आपका डिवेंचर होल्डर अकंट आपको डेविट करना है और आपने कहना है तु बैंक अकांट अब सुननो मरी बात मैं क्या बता रहा है यहां पे यह वन लेक से आपने क्या क्या entry यहां पर complete किया तो question हमारा खतम हो गया पहले entry आपका issue का redemption के time पर we have passed two entry first one for making due and the last one for making आपका payment to deventure holder लिशे हमारी entry complete हो गई हमने point number C भी खतम किया point number C भी खतम किया आउना ज़रा देखते हैं कि point number D में क्या बता रहा है point number D में क्या बता रहा है पढ़ो ज़रा मेरे साथ क्या बता रहा point number D में सुनना यहां पर आपको मज़ा आएगा कुछ और भी ज़्यादा कहता कि issue of one like nine percent adventures add power मत पढ़ो उसके आगे ना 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 आ आगे नहीं पढ़ना आपने बच्चे आपस यहीं पर फोकस कोरें जितना मैंने पढ़ा कहता कि issue of one like nine percent adventures add power issue पार पर हुआ है तो मैं यहां पर क्या करूंगा issue के टाइम पे जो entry करूंगा उसमें पहली entry मेरे बच्चे issue add पार तो bank account debited bank account debited और two आपने कहा nine percent diventures account two आपने कहा nine percent diventures account one like के diventures है issue भी हमने one like पे किया है तो bank account debited to nine percent diventures आपका one like one like पहली entry हमारी यहां पर complete होगे issue के टाइम की बात समझ मारिये हां हम यहां प्याघ्य समझ में तो चलो issue की हमने पहले entry किया लेकिन ठैरू जडा आगे बरने के पहले चला आगे पढ़ो तो question क्या बता रहा है जबार पढ़ो नह refusal आगे क्या बता रहा है वह कह रहा है सुनो अध्यान्स को गह रहा है कि री पेबल एट प्रेमियम ओफ फाइप परसेंट दुबारा पड़ोंगा पॉइंट नबर डी स्टार्टिंग से एंड तक इशू ओफ 1,09% डिवेंचर एड पार केथा कि इशू तो पार पे हुआ है बट री पेबल केथा है एट प्रेमियम ओफ फाइप परसेंट मैं बचे तो यहां कहता है कि 5% पे रिपे करना है यह एक्रिमिंट पहले सुथा मैं आपको बता चुका हूँ पहला पता क्या हुआ यहां पर जब कंपनी ने डिवेंचर इशू किया ना यहां पर मानलो कंपनी के नाम एक्स लिम्टेड है तो इन्हों कहा कि देखो जी डिवेंचर जो मैं आपको इशू करना होना वो तो 100 रुपे के साफ से है मानलो 100 रुपे लेकिन जब मैं यह पैसा आपको रिपे यानि कि वापस करूंगा तो 105 करेट से मतलब 5 रुपे ज्यादा पे करेंगे प्रिमियम जो है वी आर पेइंग एड़ टाइम ओफ रिडंप्शन इशू के टाइम पे प्रिमियम नहीं रिडंप्शन के टाइम पे पता हमारा अकाउंट्स क्या बोलता है अगर आपने ठीक सी 11 वी क्लास पुड़ा गए तब को पता होगा पर अकाउंट्स कहता है कि अगर फ्यूचर में कोई लॉस होने वाला है बात कर रहा हूं प्रिंस्पल कर लेना वाला है और अगर आपका अनुमान लगा सकते हो तो आप फ्यूचर का वेट नहीं करना आज ही उसको रिकॉर्ड कर लेना for example जैसे आप बनाते हो provision for doubtful debt मुझे पता है कि आगे कुछ पैसा डूप जाएगा कितना डूप जागा नहीं पता तो हम उसको आज एंट्री करते हैं बच्चे उसी तरीके से कहता है अकाउंट्स कि अगर कोई फ्यूचर में कोई लॉस होने वाला है आप उसका अनुमान ल किता हूं और कहता को जब रिपे करूंगा 105 तो बताओ कंपनी को लॉस यहां पर कितना होना है रुपेश 5 का पांच रुपे का क्या यह confirmed है क्योंकि हमें हमने कमिट कर दिया है हमें पे करना होगा तो मेरे बच्चे मैं क्या करूंगा इश्यू के टाइम पर ही एक एंट्री और का जिर्वर्टेश्यम कहता है अकांउंट्स का आपको आतो देखो मैं क्या करूंगा देखो मैं क्या करूंगा सुनना मरी बात मुझे बताओ मुझे एक प्रीमियम पे करना ना बच्चे रिडंशन के टाइम पर मेरी लाविटी बढ़ रही है तो मैं बोलूंगा कि सब्सक्रामें लौस हो रहा है तो मैं लौस आज ही रिकरगनाईज करूंगा आज यानि की इसु के टाइम पर विल से लौस ओन इसु लौस ओन इसु ओफडिवेंचर यह एंट्री आपका होता है दो को यह एंट्री आप पहले से जानते भी होंगे मुझे पता है लेकिन आ liability, यह दूखो, liability का बढ़ना क्या करेंगे, trade करेंगे, तो liability को बढ़ा दिया, लेकिन इसके बदले में हमने कोई पैसा नही लिया है, इससे हमें एक loss होगा, अगर मैं pay करूँगा तो, तो loss मेरे बचे, loss expense के साथ क्या वोला था जी, बढ़ना डेबिट करेंगे तो आपने एंट्री क्या बोला loss on issue of dementia रिखाऊ ये issue के टाइम पर ही loss रिकोगनाईज किया गया इसलिए loss on issue लिखा गया loss on redemption मतलिखना issue के टाइम पर रिकोगनाईज रुआ है बस आपका यहां पर ठीक है न कितना परसेंट premium है सर वो कहता है कि 5% आपका तो 1,000,000 का 5% कितना हो जाएगा 5,000 come out मेरी बाद सुनो यहां पर आपका हमने क्या क्या पहली entry में bank to avengers issue का काम किया जी normal issue के entry की लेकि मेरे बचे अगर आपने commitment to refund amount आपने premium पर किया है तो यह 100% short है कि at the time of redemption you will have some loss और वो loss क्योंकि आपका accounts कहता है कि आज ही record करना पड़ेगा तो हमने क्या क्या issue के time पर उसकी entry पास कर दी अप लिश को भी करो मुझे यहां मिटाना है मुझे यहां पर कुछ और भी आपको समझाना है मैं आपने सको no down कर लिया होगा मैं आगे बढ़ता हूँ सुनो मेरी बात यह दो entry हो गया पता है कभी कभी यह जातर क्या होता है कहा जाता है कि आप चाहो तो यह दो entry को club कर सकते हो आप चाहो तो club कर सकते हो जरूरी नहीं है अगर अलग अलग दिखाओगे तो भी दुनिया की कोई भी ऐसी ताकत नहीं जो आपका marks काट ले लेकिन कई author जो है इसको club कर देते हैं अब देखो club करने की entry क्या बन जाएगी आपको आता है तो है club करना debit वाली सारी बात है debit में लिख दो तो bank account debit आपका हो गया 1 lakh का amount bank account debit हो गया 1 lakh और देखो debit में क्या है loss on issue तो हमने यहां लिखा loss on issue account debited आप loss on issue debiture भी लिख सकते हैं कोई दिकत नहीं आपका बड़ ये भी काफी है and तू देखो यहां पर क्या लिखा 9% debiture कुछ नहीं कर रहा मेरे बच्चे कुछ नहीं कर रहा बस दोनों entry को मैंने क्या क्या club कर दिया इसलिए क्योंकि कई सारी जगा ऐसी entry दिख जाएंगे तो आप परशान नहीं हो न इसका meaning same निकल के आता है तो two premium on redemption debit वाली बाते हमने debit में record कर दी क्रेइट वाली बाते क्रेइट में record कर दी तो entry हमारा एक ही बन गया आपकी मर्जी है एक्जाम में दो entry पास कर लो चाहिए कठा कोई भी दिकत नहीं है दोनों ठीक आपका है सर एक्जाम में कौन सा करे कहा ना बचे कोई भी कर सकते हैं किसी बी दुनिया में किसी बी ग्रह के-क आदमी को इत now घृब है कि आधा नंबर भी काट लेगा कुसर पता क्रवें थीक इस तर फिर अम कोई भी कर लें सर डोनों कर लेंगए दोनों क्यों कर एक डृज्सरओ अ.ँए करो ना समय थोड़ी तना होता is मेरे साथ pass करेंगे third entry सुनो जरह सुनो जरह redemption के time पे क्या होने वाला है आपने क्या करना है redemption के time पे जो भी कुछ pay करने का आपने commitment किया है ये दिखो ये दिखो एक तो हमें ये पैसा वापस करना है जी और ये जो liability थी वो भी वापस करना है तो मैं क्या करूंगा यह दोनों लावलिटी को मैं हटाऊंगा यानि कि 9% डिवेंचर 9% डिवेंचर अकाउंट को आप डेविड करें अकाउंट को डेविड करें कितने से सर वन लैक वन लैक से अच्छे बताओ प्रीमियम ओन रिडंशन यह जो प्रीमियम ओन रिडंशन है आप इस नाम को भी डेविड करें जरा बताओ यह लावलिटी भी कितने से 5 दोनों लावलिटी मेरी खतम हुरी बच्चे क्योंकि यह भ अगली एंटरी में हम इनका पेमिंट करेंगे तो हमें यहां पे डिवेंचर होल्डर आकाउंट डिवेंचर होल्डर अकाउंट आप यहां डिविट करेंगे 1,5,000 और ज्यादा लिख दिया excitement है ना बचे इसने जाधा चला जा रहा है अधवज अराम से करो तो थोटे जाधा जाएगा 2 bank account पता नहीं आज कितने सारी बाते मुझे आपको समझाने का मन कर रहा है सची बता रहा हूँ आज बहुत कुछ बाते आपको समझाने का मन कर रहा है गला बैठा हुआ बचे फिर भी मन कर रहा कि बहुत सारी बाते आपको एक बार में समझा दू ठीक हम समझेंगे सर बताओ आगे क्या बताना है कुछ नहीं इशू के एंट्री हो गई रिडंप्शन के टाइम पे जो भी कुछ हमें पे करना उस लावरिटी को हमने हटा दिया और डिवेंचर ओल्डर के लावरिटी बढ़ा दिया अगली इंट्री में उनका भी पेमेंड कर दिया काम खतम सर नरेशन ने लिखना लिख सकते हो बड़ कोई जरूरी नहीं है लेता हूं लेग दो ताखी आपको रेजिन में दिकतना वो बिइंग प्रीमियम प्रीमियम यंवैंबल ओन रिडंप्शन वहां प्यों सकते हो नरेशन क्या फरक पढ़ता है को यह तरम अबойд में अगे हमुआरा, और हमारा यह भी पॉंट खतम होग, डी भी खतम होगया, अब मैं आता हूं EW के पास, लास्ट है इसके अंदर में आप जहे करना लास्ट केस है, इसके बाद कोई केस बनता नहीं है, तो पॉंट नबर E में जड़ा आते हैं, देखते हैं क्या बता रहा है, पॉंट नबर E में ध्यान सुनना अच्छा कोशन है जहां बोलूँगा रुख जा वहां पर रुख जाना कहता कि इशू ऑफ 1,09% डिवेंचर्स एट डिस्काउंट और 5% स्टॉप नहीं पढ़ना इसके आगे नहीं पढ़ना आमने इसके आगे वो कहता कि एक लाग के डिवेंचर्स आपने इशू किया है और कहता है कि 5% के डिसकाउंट पर मेरे बच्छे बताओ ना अगर डिवेंचर्स इशू किया है आपने मैं इशू की एंट्री आपको दिखा रहा हूं मैं इशू की एंट्री दिखा रहा हूं पहली एंट्री जल्दी से पढ करता हूं यह देखो बैंक अकाउंट डेबिटेट फिर आप लिखेंगे डिसकाउंट पे आपने इशू किया है तो आप यहां पे डिसकाउंट ओन इशू अकाउंट आपने डेबिट किया और तू आपने कहा 9% डिवेंचर अकाउंट डिवेंचर जब इशू होगा डिसकाउंट पे है तो हमारा डिसकाउंट एक्सवेंट से बढ़ना डेबिट होगा 1,000,000 के डिवेंचर से हैं जो बताओ बैंक में कितना गया सिर्फ 5% डिसकाउंट काटने के बाद यानिके 95,000 तो बताओ डिसकाउंट ओन इशू का माउंट कितना हो गया सिर्फ 5,000 लोग हमने इशू के एंट्री कर दे लेकिन लेकिन मेरे बच्छे यहां पे और भी कुछ आगे बोल रहा है पढ़ोना क्या बता रहा है वो कहत प्रेज्स प्रिफ Veget weekly प्रीमट मेरे बाद इशू तो आपकाडिसकाउंट पे हुआ है इसु तो आपका डिसकाउंट पे हुआ है लेकिन जो रिडीम होना है वह कहתा है कि 5% प्रीमयम पर रिडीम मेरे बच्छे फिर से बात आ जागी कि रिडीम जोंगा 5% प्रीमं या रीक future में जब ज़्यादा पे करने का commitment करोगे face value से ज़्यादा तो पर बच्छे आपको loss पक्का होने वाला है यानि कि मेरी एक entry हाँ फिर से बनने वाली है जी देखो मैं क्या बोलूँगा टू premium on redemption ये लावलिटी हमारे उपर बढ़ रहा है क्योंकि ये भी अब मुझे pay करना पड़ेगा कितना percent है five percent पर बच्छे discount premium का जो भी rate होगा हमेशा आपको face value पर निकालना है अभी note लिखाऊंगा तो आपने क्या बोला one life का five percent कितना हो गया five thoughts और आपने क्या करना जी इसक कमिट ज्यादा किया है वापस करने का face value से face value से ज्यादा तो उस टाइम पर आपको loss को issue के टाइम पर recognize करना पड़ेगा ये five thousand का माउंट आ गया ये दो entry हमने पास किया हमरे बच्छे issue के टाइम पर मैं इनको मिटा दू क्या इनको मैं मिटा देता हूं यहां पर मुझे रखना अभी आओ जला Redemption के टाइम पर रिडम्शन के टाइम पर क्या नहीं किलके आएगा थर्ड यहां पर जला बताओ रिडम्शन के टाइम पर मुझे क्या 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 करना है जी सर एक तो यह एक लाग का payment करना है और सर यह five thousand का payment करना है तो मैं बच्छे मैं क्या आपका है ना 9% डिवेंचे इसको डेविट करूँगा पूरे वन लैक रुपीज से फिर जो यह premium on redemption है यह जो premium on redemption है मैं इसको भी यहां से क्या करूँगा डेविट करूँगा आपका कितने से जी five thousand से बताओ जला यह सारा payment हमें किसको करना है तो डिवेंचर होल्डर यह amount कितना होगे आपका one lakh five thousand का one lakh five thousand का को डाउट इसके इंदर में बिलकुल नहीं सर बिलकुल नहीं अब चौती entry में आऊना हम इनका payment कर देते हैं तो अगर मैं इनका payment करूँगा विल डेविट डिवेंचर होल्डर अकाउंट हम इससे डेविट करेंगे one lakh five thousand और हमने क्य अलना एक note यहां लिख दो जो आगे आपको फायदा होगा कहते हैं कि percentage of discount कोशन में जो discount का percentage होगा अबलिक premium premium का जो percentage होगा कोई भी कहता है is always is always sorry applied applied on face value face value of diventures बच्छे diventures का जो face value होगा face value का मतलब क्या होता है जी that is par value है ना बच्छे par value कह दे face value कह दे दोनों का meaning same आपका है आप हमेशा discount या premium उसी पर apply करेंगे इसको आप box में डाल दो यह note आपके लिए है यह examiner को थोड़े दिखाना है आप देख रहे थे discount का rate था वो भी मैंने इस पर apply किया था premium का rate था वो भी इस पर apply किया था हमेशा इस पर मत कर देना face value पर हमेशा apply करते है सर ठीक है बताओ सर क्या सर इक बाब बताओ ना यह तो हमें समझ में आ गया लेकिन अगर यह दो entry को club करें तो कैसे कर सकते हैं आव मैं आपको बताता हूं दो दो entry कैसे club होगा देखो bank account debit लिखो यहां पर bank account debit कितना मांट हो गया 95 समझो ना आपको अच्छा लगेगा मैं discount होते हैं में बचहेब डिस्काउंट जो होते हैं वह भी एक तरीकės के लॉस ही तो होते हैं बताओ ना अगर मैं कहता हूं कि जो discount हैं discount वह एक तरीके के लॉस ही तो है तो गलत बोला हूं क्या अरे मैंने किसी को discount दे दिया डिसकाउंट किसी को दे दिया वो लॉसी तो हो गया बच्चे कुछ पाप तो नहीं कर दा कुछ गलत तो नहीं बोला मैं अगर मैंने किसी को डिसकाउंट दिया वो लॉसी तो होगा सब हाँ, अच्छे बता क्या जितने सारे लोसेज होते हैं, क्या वो सारे डिसकाउंट होते हैं, जिला बता कौन सा ट्रू है, डिसकाउंट जो है वो लोस हो सकता है, क्या लोस को कभी डिसकाउंट कह सकते हो, लोस को डिसकाउंट ये ना ना ना, अरे किसी के घर में आग लग और हम चिला रहें डिसकाउंट हो गया डिसकाउंट का ट्रीक स्मूर्ड लोस हो गया इपुनों इंटरी मिलकर आप यहां पर बोलेंगे loss on issue क्योंकि दोनों issue के time पे ही है आप देख सकते हो ये भी issue के time पे तो 5 और 5 कितना हो गया आपका 10,000 का amount तू जड़ा बताओ आप यहां पे क्या लिखेंगे 9% diventure account आप लिखेंगे तू 9% diventure account बताओ जड़ा amount कितना है अच्छा च्छा बताओ ना यहां premium on redemption क्रेट में कितना लिखा हुआ है तो premium on redemption यह आपका amount हो गया कितना जी 5000 का लिज़े हमारी entry complete हो गए अगर आपको 2 entry करने का मन करना ऐसे कर लो club करना इस तरी के कर लो एक बात का सिब ध्यान लिखना अगर entry club करेंगे तो discount and loss को अलग-अलग नहीं दिखाएंगे कुछ लोग ऐसे गलत नहीं है लेकि कुछ लोग वहां पर marks काट लेते हैं इसलिए entry जब club करना होगा तो discount का amount जो है वो भी क्या करें आप loss में मिला देजे आई बात समझ में तो entry आपके इस तरीके से बन जाएगी को doubt नहीं सरे तो मैंना अब इसके बाद आपको यहां पर यह जो note दिया ना बचे यह note number one था आपका note number one था अब लिखो जड़ा मेरे साथ note number two मैं इसको मिटाऊं और थोड़ा summarize करूं कि कि मैंने आपको क्या समझाया और फिर आगे के question की बाते में आपको समझाना चाहता हूं लिखो जड़ा मेरे साथ यहां पर note number two note number two लिखना note number two कहते है कि deventures deventures can be issued can be issued deventures can be issued at at number one पार पार मतलब face value number two premium यानि कि हमने कुछ आपसे ज़्यादा लेना है जी या फिर number three discount बढ़े डिवेंचर्स जो है दे कैन बी इसुड इधर पार प्रीम और डिसकाउंट लेकिन लिखना इसी में बट बट इसी पॉइंट में डिवेंचर्स डिवेंचर्स can be can be redeemed redeemed यानि कि अगर उनका पैसा वापस करना चाहते हैं तो redeemed only at number one या तो पार पे या तो पार पे या अमरे बच्छे प्रीमियम पे अगर आप डिवेंचर्स को redeem करना चाहते हो उनका पैसा वापस करना चाहते हो तो या तो पार पे वापस करोगे या प्रीमियम पे वापस करोगे स्टार्टिंग में कह दो कि आप मुझे 100 दो जब मैं पैसे आपको वापस करूंगा तो 98 वापस करूंगा क्या कोई मुझे पैसा देगा बच्छे बोलो ना देगा पैसा नहीं देगा नहीं देगा वह मना कर देगा इसलिए Nord回 Studios जो है वह पार पे हो सकता है प्रीमियम पे ले कि डिस्कॉंट पे नहीं हो सकता कोई डाउट इसके अंदर मैं नहें सब कोई डाउट नहीं लें Gel Oke एक्जाम में कभी-कभी यह तो मैं practically बात करता हूं, practical ऐसा होता है, लेकि एक्जाम में कभी-कभी देखा गया है, बचे, कि वो थोड़ा सा आपके साथ game खेलता है, और redemption की जो बात है न, वो आपका discount पे कह देता है, मैं repeat कर रहा हूं, बिल्कुल conflict दिमाग में नहीं होना चाह लिए, but in exam, in book, sometimes we find कि यहां पे redemption जो होता है, वो discount पे कह देता है, तो आप जड़ा मैं आपको दिखाओं वो question कैसे बनाएगा, और फिर मैं आपको समझाता हूं, मेरा काम समझाना है, मैं आपको हर एक तरीके के entry समझाओंगा, क्योंकि अभी हम real life में थोड़ा है, exam में कई लिए बार ऐसे question आए भी हैं, यह मत कहना कि नहीं आया है, आया भी मैं भी दिखाओंगा मेरे book में, वो question आया भी है, CMA, CSB, कहां की बात करो, कहीं भी, आपको देखे कि वो question नहीं कल जाएगा, लेकि जड़ा समझते हैं क्या, तो पहले आपका यहां पर आई जड़ा, इस question बना रहा हूँ, X limited issued, issued, कहता है कि 5000, 5000, 12% debentures, 12% debentures, इस पर debentures का आपको नमबर बता रहा है, 5000, 12% debentures, of rupees 100 each, of rupees 100 each, कहता है कि at, at par, at par, at par, लिखो यहां पर, at par, but, redeemable, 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 at discount of, at discount of, कहता है, यहां पर, मान लो, 5%, discount of 5%, कहता है कि, X limited ने 5000, 12%, debentures, 100 रुपे वाले issue किये है, add par, लेकि redeem करना है, at a discount of 5%, बोलता बता, आप इसकी entries क्या pass करोगे, आप इसकी entries क्या pass करोगे, तो सुनो ध्यान से, यहां पर solution क्या निकल क्या आता है, आपको बहुत ध्यान से, मेरी बातें सुननी है, पहले न, आप एक काम करो, issue के time की entry करो, जब हम issue के entry करते हैं, we never think about redemption, तो देखो, issue जो हुआ है, बचे, वो add par कहता है, यानि कि entry आपका बन जाएगा, bank account debited, bank account debited, and two, आप लिखेंगे यहां पे, 12% debentures account, आप लिखेंगे यहां पे, two 12% debentures account, मुझे बताओ न, मुझे बताओ, 5000 हमने debentures issue किया है, और एक debenture, debentures कितने के होगे, 5 lakhs के, 5 lakhs मेरे बच्चे, public को हमने debentures issue किये, 5 lakhs रुपिज के, और कहता है कि issued at par, यानि कि bank में भी कितना आया होगा, 5 lakhs come out, 5 lakhs come out, यह issue के time की पहली entry होगे, को डाउट इसके अंदर में, नहीं सर, कोई डाउट नहीं, लेकिन मुझे, जब भी issue के time की entry करता हूँ, तो मुझे redemption किसी पहोता है, यह हमें सोचना पड़ता बच्चे, क्योंकि आप देख रहे थे कि, अगर redemption premium पहोता है, अगर redemption premium पहोता है, तो मुझे issue के time पहे, एक entry पास करनी पड़ रही थी, देख रहे थे आप यहां पे, सर हाँ, तो आप सुनो ध्यान से, bank to diventure account समझ में आ गया, अब मैं आपको बता रहा हूँ कि, अगर, अगर यहां पे आपका redemption discount पहोगा, तो फिर क्या करेंगे, मुझे बताओ, अगर redemption discount पहोगा, ऐसा practically it's not possible, बट exam में कोशन आते हैं, आपको चिंता नहीं करना, जिना बताओ, अगर redemption यहां पे आपका discount पहोता है, तो बताओ, future में company को फायदा होगा कि घाटा होगा, बस इतना बताओ, redemption अगर discount पहोता है, तो बताओ, company को future में, यानि कि जब redemption होगा, तो फायदा होगा कि घाटा होगा, सरक company को फायदा होगा, क्योंकि इसका मतलब है, कि 100 रुपीज हमने आज आपसे लिए हैं, लेकि company को 5 रुपीज का यहां पर फायदा होगा, क्या वो फायदा आज होगा, क्या वो फायदा आज होगा, नहीं सर, आज नहीं होगा, वो तो तब होगा, जब आपका future आएगा, जब payment करने की बारी आएगी, accounts कहता है, अगर future में कोई loss होने वाला है, तो उसकी तो entry आज पास क करना, फायदा तब record होता, जब हमें हो जाता अबरे बच्चे, मेरा सिब यह कहना कि issue के time पे मुझे पता है कि redemption के time पे मुझे फायदा होगा, लेकिन वो फायदा आज accounts record करने से मना करता है, तो we do not pass any other entry except this one, इस entry को छोड़के दूसरा कोई entry पास नहीं करेंगे, हाँ, जब बारी आएगी redemption की, जब बारी आएगी redemption की, तो number two में जड़ा सुनना ध्यान से क्या करूंगा, मैं इस liability को हटाऊंगा, ये 12% जो आपका diventure है, ये 12% जो आपका diventure है, मेरे बच्चे, आप इस liability को हटा दोना, ये 5 lakh से आपने इसको हटा दिया, बोलो जड़ा, इसके बद discount पे, तो इसका 5% से 25,000 हो गया, अगर मैं उसको हटा दूँ, तो मुझे सर 4,75,000 का payment करना है, बच्चे, लावलिटी जो है, वो 5 lakh से खतम हो गई, और इसके बदले में, डिवेंचर होटर को मुझे कितना पे करना, 475,000, बताओ जड़ा, मुझे, याले की company को कितने का फाय अब इसके ओपर में, लॉंग टम लावलिटी के ओपर में, याव फिक्स्ट एसेट्स पे कुछ फायदे होते हैं, तो बच्चे वो capital profit होता है, सुने मने क्या बताया, share capital, long term लावलिटी जैसे डिवेंचर हो गया, या फिक्स्ट एसेट्स, long term एसेट्स, पर अगर कोई फाय फाइदा होता है तो वह फाइदा आपका capital profit होता है और accounts में मेरे बच्छे जितने भी capital profit होते हैं they all are transfer to capital reserve सुना मरी बात सर हाँ जी capital reserve तो आप इसको क्या करेंगे हम यह entry को transfer करेंगे to capital capital reserve account लिखें मेरे साथ यहां पे to capital reserve account हमने यह 25,000 वहां transfer कर दिया यह profit मेरे बच्छे हो गया can station पर आपका entry को कुछ और कर सकते हैं नहीं कर सकते बस यहीं करना है कि 5,000,000 लाइटी हटाओ 4,75 मुझे आपको pay करना है इतना मुझे फाइदा हो गया फाइदा भी transfer to capital reserve account बस आओ ना तिसरी entry अब काम करते हैं अब हम इनका payment करते हैं जरा इस entry को देके बताओ दिवेंचर होल्डर को में कितना पे करना है 4,75 तो मैंने कहा किया यहां पे दिवेंचर होल्डर कि जो liability है मैं इसको डेविट करूंगा 4,75 से और हमने इनका payment कर दिया मेरे बच्चे यानि कि विलाइट 2 bank account 4,75,000 लीजे हमारी entry complete हो गई हमने payment करने के entry complete करते है payment करने के entry complete होगे मेरी बात समझ मारी मैं क्या बता रहा हूँ अरे मेरी बात समझ मारी क्या बता रहा है सर हां सर हां चिलाओ मत सर गला और आपका खराब हो जाएगा हमारा कुछ नहीं जाएगा सर आपका ही गला खराब हो जाएगा हो जाने दो आज तो बस मैं रुकने वाला नहीं मुझे तो इतने सारी बातें समझाने की मन कर रहा है इसमें कि मैं क्या बता हूँ आपके दिमाग में जितने सारे कीडे थे पहले के उस सब मैं खतम करना चाहता हूँ और यहां मुझे यहां पे एक नोट और भी लिखाना है किसी कोशन में अगर आपको नहीं बताता कि डिवेंचर के फेस वैल्यू कितने के हैं उसने कह दिया कि भी आप बस हमने क्या-क्या पूरे अकाउंटनसी में जो इंट्रेस बेरिंग सेक्योटी जोते हैं इंट्रेस बेरिंग सेक्योटी का मतलब जिसमें इंट्रेस मिलता है जैसे डिवेंचर हो गया बॉंड हो गया तो इनकी फेस वैल्यू हमेशा हम 100 रुपे का है करेंगे औल्वेज जोन कि फेस्ट वैलु आपका 100 रुपीज का है सुनने मरे बात में क्या बता रहा हूं सरहां सरहां तो इसी को लिए लोड नोट को रूप में लिखा दूं यहां पर इफ फेस्ट वैलु से face value of interest bearing security में इसी मैंने किसी में interest bearing security के बाद कर रहा हूँ interest bearing securities का मतलब होता है जिस पे हमें interest देना है आगे bracket में for example जैसे कि आपका debentures हो गया debenture हो गया जैसे कि आपका bonds हो गया bonds हो गया etc break a close लिगना if face value of interest bearing securities are are not given in question are not given in question अगर question आपको नहीं बदाता कॉमा we always assume we always assume assume that that face value face value is equal to is equal to rupees hundred added in whole accountancy जब तक आप accountancy पढ़ेंगे तब तक यह आपका exemption चलेगा इसी exemption पर questions बनते हैं किसी भी लेबल के exam का आई बात समझ में सब्सक्राइब एक बात और बता दूं ऐसे इस topics सो कोई मतलब नहीं बनता बट फिर भी मेरे बच्चे अगर शेर्स का चाहिए वो एक्विटी हो चाहिए प्रिफरेंस हो अगर उनका फेस वैलू आपको नहीं बता है तो हमेशा 10 रुपीज का माना जाता है मैं शेर्स वाले चैप्टर में इसके बारे में discussion करूंगा बट वहां पर 10 रुपे का माना जाता है क्योंकि शेर्स जो मेरे होते हैं बच्चे जो शेर्स होते हैं वो जिनरली हमारे कंट्री में 10 रुपे का इश्यू किया जाता है इंट्रेस विरिंग 100 रुपे का वो 10 रुपे का आई बात समझ में सर हाँ आप इसकी कोपी कर लो ये भी note और मैं इसको मिटाता हूं लो में इसको मिटाता हूं और मैं आगे बढ़ता हूं आज तो पता नहीं मुझे क्या हो गया है आज मुझे मन कर रहा है बस आपको समझाते जाओं समझाते जाओं ये चैप्टर बहुत कहरा है बच्चे इसमें मज़ा तब आपको ज्यादा आएगा जब मैं redemption के अंदर आ और उस चित्थी को अपने पास रखना किसी बच्चे से पुछना कि क्या आपसे ज्यादा नोल जी यहां पर है अगर वह कह देगा तो मैं उस चित्थी के मतले में आपको पांच लाख रुपे देने को त्यार हूं सर सच बोल लो नहीं बच्चे ऐसी बोलो फेकता हूं फे क्या मस्ट कोशन है यह सीए इंटर में 2000 में आज से 16-17 साल पहले ही कोशन आया था इसके बातों ऐसा कोशन चाहे कोई भी एक्जाम देख लो सब में रिपीट किया बचे सब में छोटे से छोटे बड़े से बड़े तक में एक बाद देखते हैं कि क्या यह कोशन हम लोग कर कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे सुनना ध्यान से अच्छा लगेगा सेवेंध कोशन सेवेंध कोशन पढ़ो जड़ा पास जनल एंटरिज पढ़ रहे मेरे साथ सेवेंध कोशन सेवेंध कहता कि पास जनल एंटरिज इन इयर वन क्या मतलब होता है यानि कि स्टार्टिं करना है पहले वाले केस में कहता है इसका मतलब किया निकल गाया जो दो मैं लिख रहा हूँ इसज़ार्य है का समय हो रहा है ऐसा अपको नबर आपको 1 कह रहा है जलेकि में माश्य केसमें पैज और में लएक कि ओधान के बारे में वह में redemption जोगा at 98% 98% यानि कि 2% discount हो गया 98% का मतलब क्या हो गया जी 2% discount हो गया देखो जड़ा उसने क्या-क्या कह दिया कि redemption आपका discount पर होता है practically it's not possible लेकि एक्जाम में question आ सकते हैं आए भी है इसलिए आपको समहल के रहना है तो आओ जड़ा मैं आपको बता हूं यहां पर एंटरिस कैसे पास होगी पहले मैं काम करता हूं सेवेंध कोशन का solution में आपको case no.1 करा रहा हूं case no.1 और entry आपको पहले मैं दिखा रहा हूं issue के time का issue के time का number a entry लिखे issue के time का जिदा देखो इशू से डिसकाउंट पर हुआ है तो यहां पर डिसकाउंट डिसकाउंट ओन इशू डिसकाउंट ओन इशू अकाउंट डिसकाउंट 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 ड डिसकाउंट पे वन लाइका 5% मेरे बच्चे 5000 आपका हो जाएगा तो बैंक में वी आर रिसीविंग 95 थोस्ट बैंक में 95 आ गया 5 का डिसकाउंट हो गया 2 डिवेंचर एकाउंट कोई डाउट इसके इंदर में नहीं सर इशू के टाइम पे पहली एंट्री लेकिन जरा चेक करो ना क्या रिडम्शन पार वेलू से ज्यादा पर हो रहा है सरहां प्रीमियम पे तो आप जानते हैं कि इशू के टाइम पे एक एंट्री हम और पास करेंगे मेरे बच्चे एंट लॉस ओन इशू लॉस ओन इशू अकाउंट आप यहां डेविट करेंगे एंट्व आप कहेंगे प्रीमियम ओन रिडम्शन यार है ना यह सारी बाते समझा चुका हूं बारबर समझाने के कोई मतलब नहीं बनता तो हमने लिखा टू प्रीमियम रिडम्शन बताओ ना यह सिर्फ और इशू की इंट्री पुछी थी तो मैंने इशू के एंट्री कर दी अच्छे बताओ डिसकाउंट औन लॉस बचाउंट ख Tuic करना ही करना फ़ूंध की है लिखो कि लॉस लिखो सर अब हमें शर्मिंदा ना करो सर यहां पर सर डिसकाउंट थोड़े आएगा डिसकाउंट लोसे होते लोस डिसकाउंट नहीं होता तो लोस लिखेंगे और 5 प्लस 2 टोटल कितना हो गया 7000 का माउट तो आपने क्या बोला यहां पर जी 11 प्रसेंट डि लिखो यहां पर एंड तू आपने कहा प्रीमियम ओन रिडंप्शन तो आप यहां लिखेंगे तू प्रीमियम ओन रिडंप्शन बताओ ज़रा यह अमाउंट आपका कितना निकल के आता है सर इस 2000 का माउंट 2000 एंट्री हैं पूछ रहा है लेकिन हम हम अपने आपको बद्दध करगा हूं मैं तो बद्दा ऋचुका हूं मैं तो बुड़्ध हो चूका हूं आपकी बात कर रहा हूं मैं आपको थोड़ा बला बना रहाएं मORE आप यह जो premium on redemption है यह premium on redemption जो है आप इसको भी हटाएंगे और आप इसको debit करेंगे amount कितना है 2000 जला बताओ यह सारा payment हमें किस्से करना है फिर two diventure holder account को लिखो यहां पर two diventure holder account one like two thousand एक लाग 2,000 रुपे इसके बाद मारी बात फुनना दी पोइंट में आप क्या करेंगे now pay the amount to diventure holder तो विल debit diventure holder account diventure holder account debited one like two thousand और pay कर दिया ना तो लिख दो two bank account वर्लनेक्ट टूथाउजन कोशन खतम हो गया नमबर एक केस एक खतम हो गया बच्चे केस भी अभी बाकी है लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है इसको समझा ही क्यों रहा हूं मैं क्यों समझा रहा हूं आप सब कुछ तो जानते हो इससे मिटा दो मैं यह पार्ट यह तो ह चुका होगा नहीं हुआ तो थोज़े कि पहुझ करो मेरी क्लास को फिर अब लिग देना पूरा बट मैं रुक नहीं सकता मुझे ना क्लास में चुप रहना आता ही नहीं बच्चे मैं क्या गरूँ पता है जो लाइव क्लासे हमारी होती है उसमें हम लोग का जितना मेहनत लगता है उसे दस कुना ज्यादा मेहनत इसमें लगता है लाइव क्लास में बच्चों के साथ मस्ती कर लो मौझ कर लो थोड़ा दिर अराम कर लो थोड़ा चुप हो जाओ लेकिन यहां तो डर है अगर एक सेकंड भी चुप हो गया कहीं आप सो ना जाओ तो हमारी शर्मिं रहेगा लेकिन मैं आपको सोने नहीं दूंगा अपने जिसकी कोपी कर लो यह हो गया सर हां तो आओ जला अब मैं केस नुबर टू यहां लेकर आता हूं जहानीजे केस नुबर टू में अच्छा मैं लिख दो यहां पर पहला केस क्या था केस बन था इस्चूड पहला case जो था हमारा जी, discount, कॉमा देखे, redeemable, redeemable, redeemable at 2% premium, ये तो हमने पहले भी question किये थे, ये कोई नया नही था आपके लिए, तो ये हमारा काम हो चुका है, अब case number 2 में लिख रहा हूँ, मैं यहाँ पे, issued, issued at, issued at 5% discount, ये तो common है दोनों में, discount, redeemable, जो हमें redeem करना है, repay करना है, redeemable, कहता है कि at, at, कितना जे, सुर्फ 2% discount, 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 क्योंकि मरें बच्चे, अगर redeem कहता है, 98% पे, इसका मतलब कि 2% का discount हो गया, हमें इस entry को दिखाना है, मैं इसको मिटा दू, सर, हाँ सर, लिखो के कहाँ, नहीं मिटाओ के तो, चलो start करता हूँ, आप जड़ा आ जा, issue के time की entry, issue के time की entry, number A, issue तो 5% discount पे वहा था था न discount debited, discount on issue, क्योंकि discount तो 5% ही दिया, issue के time पे, सिब issue के बारे में सोचना, discount on issue, account debited, and 2, आपने क्या बोला, यहाँ पे 11% debenture account, 11% debenture account, कोई doubt इसके इंदर में, नहीं सर, तो देखो, एक लाख रुपे के debentures है, बेंक में आपका 95,000 आया था, और 5000 का आपने discount दिया था, पहली entry हमारी होगी, issue के time की अगली entry, समझो ना, कोशन कहता है कि redeem होगा 2% premium पे, मुझे बताओ, अगर redemption 2% premium पे होगा, अगर redemption आपका 2% premium पे होगा, तो मुझे यह बताओ, कि company को घाटा होगा कि फायदा होगा, मैंने पहले बताया हुआ है, घाटा फायदा हमेशा compare करते है face value से, अगर एक लाग का डिवेंचर 2% discount पे redeem कर दो, तो फायदा की खाटा, सर फायदा होगा, क्या फायदा आज record करूँगा, नहीं करूँगा, फायदा तब record होता है, जब हमारा हो जाता है, मतलब redemption के time पे, तो मुझे इशू के time पे सिफ़ एक entry बनेगा, जब हम आएंग प्रिमियम और डिसकाउंट जो भी निकालना, फेस वल्यूपर निकाला जाता है, तो मुझे यहां पे हमें 2000 का company को फायदा होने माला है, यह फायदा we transfer to capital reserve account, आप जानते हो ना यह बात, सर हां जी, और अगली entry में हम क्या करेंगे, now we'll make payment to diventure holder, तो we'll debit यहां diventure holder, diventure holder, account debited 98,000 और हमने pay कर दिया, यहीं के two bank account, two bank account, this is how much 98,000, लिजए हमारी entry complete हो गई, कोशन हमारा यहां पे complete हो गया, खतम हो गी बात, बात खतम हो गी बच्चे, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, इस topic में पढ़ाऊं भी तो क्या पढ़ाऊं, आप इतने अच्छे बच्चे हैं, यह सारी बाते आप already जानते हैं, कोशन हमारा खतम हो गया, अप लेज यहां तो यही चाहता हूँ कि आपको मेरी सारे topics में बात समझ में आएं, तभी तो मज़ा आएगा, मुझे भी और आपको भी, ने तो फिर आप मुझे phone करके doubt पुछोगे, और फिर मैं आपको doubt बताऊंगा, मैं चाहता नहीं कि वो 9 बत आया, बस एक बार class देख लो, सारी बाते अब इसके बाद हम second topic नया page लेंगे, बिल्कुल fresh page, और लिखो heading आप यहां पे, issue for deventures, issue for deventures, for issue of deventures, issue of deventures, for consideration, for consideration, other than cash, other than cash, अभी तो हमने देखा किया, कमपनी को cash की requirement है, और हमने क्या-क्या, deventures issue कर दी, लेकिन सोचो ना, मुझे एक building खरिदना है, मालोई building है, एक building खरिदना है, मुझे एक machine खरिदना है, मुझे यहां पे बहुत सारी चीजे परचेज करनी है, अब जिस आदमी से मैंने ये चीज देने के बजाए, अपने कमपनी का deventures आपको दे देता हूँ, दस साल के लिए, रखो अपने पास, दस साल तक मैं आपको क्या करूँगा, इंट्रेस्ट में करूँगा, और दस साल के पर पैसे वापस कर दूँगा, तो जो आदमी इस बात से agree कर जागा हमेरे बच्चे, जो बोलता है कि ठीक है, हमें कोई दिकत नहीं है, उसी case में कहते है, issue of dimensions for consideration other than cash, cash को छोड़के किसी और purpose के लिए, और purpose क्या होगा, एसेट्स पर सेज़ करना है, मशेन लिया, बिल्डिंग लिया, किसी के business को ही पर सेज़ कर लिया हमने, एक topic आएगा, ML Commission, वहाँ पर मैं रहास आपके लिए कसम से जूट नहीं बोला, सिर्फ आपके लिए मैंने क्या क्या बुक के कुछ कोशन बनाए हैं, इस topic को समझाने के लिए भी, वह आप जड़ा आ जाए, यहां पर कोशन बने, सर एक बाबताओ, एक बाबताओ, हमने कहीं सुना है, हमने कहीं सुना है, सर अगर आपने सुना है, तो गलत सुना है, ऐसा नहीं है, आप जड़ा दुबारा उस section को पढ़ो, section 53 of Companies Act 2013, section 53 of Companies Act 2013 कहता है कि shares can't be issued a discount, shares को मना किया गया है, दिवेंचर को मना थोड़े ही क्या गया है, बात समझवारी में क्या बता रहा हूँ, तो section 53 है ने, बचे, Companies Act का, वो कहता है कि discount पे shares issue नहीं हो सकते है, discount पे divेंचर को मना नहीं क्या गया है, और आप चिंता नहीं करो, मैंने सब कुछ बढ़ा वाई, इतना बड़ा या मैं आपको वहाँ पह! पढ़ा चुक है तो समझा चुका हूँ, वह डिवेंचर को मना नहीं करता है, पढ़ेगा आप नमर वन, इक स रुपीज 99,000 जो को कितना अच्छा पोइंट है कोई कमपनी है जी एक सिंटेड जिसने एक मशीन प्रशेज किया 99,000 का पेबल बाई इश्यू ऑफ टेन परसेंट डिवेंचर ऑफ रुपीज हंडेड इच जिसका पेमेंट उन्होंने डिवेंचर इश्यू करके किया है किस तरी में कहता है कि डिसकाउंट ऑफ टेर परसेंट तीनों केस हो सकता मैंने आपको पहले बताया हुए तो आव नहीं देखतें एंट्री कैसे बनेगा लिखे मेरे साथ सोलूशन नमर बन फिर्ला तो यह काम करना केस में आने के पहले वह कौमन एंट्री करो जो तीनों क मशिण को प्रचेज करने का जिदा बता। कम्पन MAS अजी किया है ? सर मशिण अच्छा बता हूँ मशिन asses goodbyeilly है सर अफ़ जाते तो हो कि assets यानि मशुन का बढ़ना डेविट किया जाएगा अभी तो लिखाया था उधर मैंने आपको देखे लोगा नहीं विश्वाफ से तो, जितने भी Assets होते हैं, जब हो बढ़ते हैं, जब हुष हो बढ़ते हैं, वहुंग हैं तो कृज़िए बता है, क्या नाम है उस बन्ते का, तो नाम नहीं बता रहा है, नाम ना बता है ना बचे, तो जिन से हम Assets पर सेच करते हैं, on credit, वेंडर कहते हैं वेंडर टू वेंडर एकाउंट आफ हमें नाम बता देते तो में नाम लिखता लेकिन नाम नहीं बता तो क्या वोला टू वेंडर रिकाउंट लिदो नरेशन यहां पे Ben वींग मशीन मशीन को पर्रीजक्ट है और क्रेडिट हमने उसकी एंट्री पासके वर करेंगे केस वाइच आपने जो इनका पेमिंट करना है उसके लिए जो डिवेंचर्स आपने इस्यू किए तो सो रुपे का और केस वन में कहता बच्छे इस्यू किया गया एड पार कि आपको नहीं पता पार का मतलब क्या होता है सो रुपे का डिवेंचर हंडड पे इस्यू किया गया जी अरे पार का यहीं तो मतलब होता है हंडड का सवान हंडड पे इस्यू किया तो बताओ ना आप इतने प्यारे वच्छे हो अगर मुझे वेंडर का पेमिंट करना है तो वेंडर के लिविटी खतम हो जाएगी तो मैं मैं क्या करूंगा अगली एंट्री में वेंडर जो हमारा लाइबिलिटी था मैं उसको हटा दूंगा कितने से 99 था यह लिजी मुझे बताओ मैंने इनको पेमिंट करने के लिए क्या दिया है सर आपने दिया है 10% डिवेंचर तो मुझे इस लाइबिलिटी को हटाने के आपको एंट्री में थोड़ा जगा छोड़ो फिर निचे लिखो मैं यहां पर आपको निरेशन भी दिखाऊंगा फिर निचे लिखो यहां पर आपको वर्किंग सिखा रहा हूं वर्किंग नूट नमबर वन जला बता कितने नंबर ओफ डिवेंचर इशू किये जाएंग कितने नंबर ओफ डिवेंचर इशू किये जाएंगे जी अगर मुझे वेंडर का 99,000 का पेमेंट करना मेरे बच्चे अगर मुझे आपका 99,000 पेमेंट करना है और एक डिवेंचर कितने का बता रहा है सर हंडर्ड का अच्छा यह ना बताता एक कितने का तो हम कितने का मानत कितना आएगा आपने कसम खाया था 990 यानिकि नंबर ओफ डिवेंचर इंटू फेस वैलू आप कसम तोड़ना नहीं आपने कहा था कि सर हम इसके आगे हमेशना फेस वैलू रिकॉर्ड करेंगे तो 990 इंटू 100 कितना हो गया जी 99 था सर आपने हमें बेगूब बना दिया यही कि इसुड इसुड एड़ पार एड़ पार कुछ भी लिख सकतो कि 990 इंटू इवेंचर इशू 2 वेंडर कुछ भी करो एंट्री का मतलब पता हो नहीं यह वर्किंग नोट का पार्ट आपका है आए बात समझ में आप लिज को भी करें यह एंट्री तो सब में कॉमन होगा case number one मैंने आपको समझा दिया अब मैं यहां आप तो इसके निचे चलो मैं भी निचे लिख देता हूं यह case नहीं हमारा यहां पर खतम हो गया आप परशान नहों इसलिए मैं इसको box में डाल दो आप मन डालना box में अब आ रहे हम यहां पर देख रहें case number two case number two मुझे बताओ मुझे बताओ कि यहां वेंडर को कितना पेमेंट करना था 99,000 तो मैंने क्या क्या वेंडर अकाउंट आप तो कसम खालो वेंडर के अकाउंट को उतने से ही डेविट करना है जितना मुझे पेमेंट करना है 99,000 पर होना case number two में क्या बता रहा है case number two कहता कि इस पर जो डिवेंचर इसू किये गया है वह प्रीमियूम ओफ टेन पर सेंट प्रीमियूम पर कहता है कि आपने डिवेंचर को इसू किया है तो बता एक तो मैं यहां पर लिखूंगा जी तू डिवेंचर 10% डिवेंचर बता रहा है क्योंकि डिवेंचर में वे i एक साथ दिखाते है और सॉलूशन एक साथ लिखाते है क्योंकि कि मैं समझार में साथ साहँ नरा इसलिए साथ दिखा रहा हूंبلशी से शोर किये जाएंगे कुछ से 99 थाउज와न का प् Dogeं करना है सर इतना करना है सेक्ष देवेंचर आफ किटने का हंड़र का लेकिन इhou इस्कोरन में किgestellt तो सो रुपे का लेकिन मैं अपने ब्रैंड वैल्यू के चलते हैं मैं आपको वह 110 के साब से इस्जू करेंगे प्रिमर्क मतब तेन परसंट जाद है सुचो ना आप बहुत प्यारे बच्चे हैं 99,000 का पेमेंट करना है अगर 99,000 का पेमेंट करने के लिए आप जो डिवेंचर्स इशू कर रहे हो एक आपका 110 का है तो कितने डिवेंचर्स इशू किये जाएंगे जला बता कितने अच्छा यह आपका 900 डिवेंचर्स इशू किया जाएगा आपने कसम खाया है डिवेंचर्स के आगे जब भी अमाउंट लिखेंगे तो आपका नमबर ऑफ डिवेंचर्स इन्टू फेस वैलू यानिके 100 इट कम्स टू 90,000 अच्छा यह आपका 900 डिवेंचर्स जला बताओ प्रिमियम पर डिवेंचर्स कितना ले रह रहे हैं? 100 10%, इसकती है? 9,000 लेजी हमारे एंटरी कम्लीट हो गई, 9,99 लिखेंगे हम यहाँ पर बिएंग, बिएंग, 900 डिवेंचर्स, इसूट, एट प्रिमियम ओफ, प्रिमियम ओफ, कितना जी, 10%, हो गई बात, नरेशन कोई बड़ी बात, थोड़े कुछ भी लिखो, मैंने कहा कि कुछ भी लिखो, तो गाली मत लिखना बस, गाली मत लिखना बस, तो हमारा case number 2 भी खतम ह हो गया, जल्दी से आओना, हम case number 3 भी खतम कर लें, कुछ है नहीं पढ़ाने को मेरे पास, आज तो सिर्फ समय आपका बरबाद कर रहा हूं, और कुछ भी नहीं, मैं कुछ अच्छा पढ़ाता तो आपको अच्छा भी लगता है, कुछ पढ़ाने को है नहीं, मैं करू तो क discount पर issue क्या बताओ, discount तो हमारा expense है न, sir, हाँ, it will be debited, तो आप लिखो discount on issue, account debited, and 2, आपने कहा 10% debenture account, आप जल्दी से देखें, कि हमें कितने debentures issue करने पड़ेंगे, कितने करने पड़ेंगे, लिखो यहाँ पे number of debentures, लिखो यहाँ पे working notes में, इसी जो working notes आपका, number 3, number of deb debentures, कितने आजे, तो 99,000 का payment करना है, एक debenture 100 का है, but 10% discount, यानि कि 10 रुपीज का discount, means debentures we are issuing at the rate of 90, मेरे बच्चे, 90, तो 1100 debentures we have to issue for making payment of 99,000, मुझे बताइए, debenture के आगे क्या आएगा, sir, 1100 debentures multiplied by 100, यानि कि face value, यह कितना आगे आपका, 110,000, अच्छे मताओ, discount के आगे कितना आएगा, sir, 1100 debentures multiplied by आपका 10, पर आपका debenture 10 का discount है, 11,000, लिजे हमारी entry complete हो गई, कुछ है नहीं, कुछ है नहीं chapter में, क्या पढ़ाओ, मैं तो बड़ा परशान हो रहा हूँ, कहीं आप सो ना गए हो, मुझे बड़ा डर लग रहा है मुझे बड़ा डर लग रहा है, नहीं sir, हमें भी थोड़ा बहुत interest आरा है sir, हमें भी थोड़ा बहुत interest आरा है sir, आगे बताओ ना क्या करना चाते हो, costing number two करना चाता हूँ, और क्या करूँगा, और क्या करूँगा जरा बताओ, आप पर यहा से लिख दो, फिर में आगे यह हो गया आपका, सर हां सर यह तो हो गया, मैं इसको मिटाता हूँ, कोशन नमर टू कराता हूँ, थोड़ा सा अच्छा लगेगा आपको, थोड़ा सा कुंसिप को हम और आगे बढ़ाएंगे, और जिरा देखते हैं क्या निकल के आता है कोशन नमर टू, इसी टोपी के कहता है Blueprints Limited, ध्यान से, एक्जाम कोशन आपका है, Blueprints Limited, परिशेज बीडिंग, वर्थ रुपेश वन फिप्टी, प्लांट में शिन दी वर्थ कहता है वन फॉस्टी, एन फसनीचर कहता है कि तेन थाउजन का, फ्रम वाधवा एन कमपनी, ओह यहां पर उसने विंडर का न है और हमने लाविटी भी लिया है बच्छे दोनों लिया कोई बात नहीं देख लेंगे कितने रुपे में फॉर परचेज इस अपर परिमियम और वहां पर कहता है कि आपको यहां पर किया गया पास निसेसरी आप कॉन से कोश्चिन का सरी कोशन करें नंबर 2 का सरी नंबर 2 का सालुशन पर शुरू करता हूं पहले तो मैं यह काम करूँगा, पहले मैं परशेज की एंट्री करूँगा, नमबर वन, यहां कोई केस तो है नहीं, एक ही एंट्री करना है, समझो ना, मैं लिख दो पहले किसके बुक में एंट्री हो रहा है, लिख दो उपर में इन दो बुक और क्या नम है कम्पनी का जी, ब्लूप्रिंट्स, ब्लूप्रिंट्स लिमिटेट, यह कम्पनी का नाम है बच्चे, इनके बुक में विए पासिंग एंट्री, ब्लू ऐसे लिखा जाता है, भ्लू, अब दो ओ, मैने बील्डिंग परशेज किया, बताओ, अगर ब्लू प्रिंट्स ने बील्डिंग परशेज किया, तो ब्लू प्रिंट्स का क्या बढ़ जाएगा, सिर्फ building assets और आप जानते हैं कि assets का बढ़ना debit होता है बता कितने का building है one lakh fifty thousand और हमने क्या लिया plant and machine तो plant machine अगर हमने purchase किया ये भी तो हमारा assets है और ये भी बढ़ना हम क्या करेंगे जी debit करेंगे बता हो plant machine हमरे पास कितने का आया है सिर्फ plant machine लिए कहता है कि one lakh and forty thousand का one forty और बताओ क्या लिया फिर हमने फनीचर भी लिया है फनीचर आप जला बताओ फनीचर हमने यहां पर कितने का रिकॉल्ट किया जी कितने का लिया है ten thousand का पता किसी company के अगर मैं assets purchase करूंगा तो उनका assets मेरा assets बन जाएगा एसेट्स बढ़ना डेविट थोड़ा जगह छोड़के नीचे में two अरे मैंने उनकी liability को भी take over किया है अगर मैं किसी company के liability को take over करूंगा तो अब यह मेरी liability को बढ़ा देगा और आप जानते हैं कि liability बढ़ना क्रेड किया जाता है मैंने उदर बताया भी था entry आपका 20,000 से जला बताओ इसके बदले में मुझे vendor जो हमारा यहां पे वादवा and company है मुझे बताओ वादवा and company को कितना payment करना है सरी कहता है कि 3,15,000 लिखो यहां पे 3, 70,000 लिख फिप्टिंद यहां से मेरी बातरिंगे बहुत धान ieurs मुझे कुछ आपको सभी समयाना है मैं लाल लाल अच्छर्व से कुछ लिखूंगा वह आपको नहीं लिखना होने लिखना मेरी बात सुनना पने बस सुनो मेरी बान मेरी बात सुनो यहां देखो यहां देखो जड़ा बता यह amount total कितना हो गया मुझे बता मैं मतलब blueprints ने assets कितने के लिए सिर्फ 3 lakhs के आपने लिखना rate वाली बात आपने लिखना 3 lakhs का 3 lakhs हो ना हाँ अच्छे मैंने उनकी liability कितने के लिए 20,000 की तो जड़ा बता net amount मेरे पास कितना आ गया 3 lakhs का assets 20,000 की liability तो मेरे पास net 280 तो आया बच्छे अगर किसी company का 3 lakhs assets लोंगा साथ ही साथ उस पे liability भी मैं ही pay करूँगा तो फिर तो मुझे 280 मिला मिला ना हाँ जड़ा बताओ 280 के बदले में जड़ा बताओ 280 के बदले में मैं वादभा एन company को कितना पे कर रहा हूं 3 lakhs 15,000 या दखना आपको सिर्फ और सिर्फ सोचना है blueprint यानि कि company के एंगल से मैं company हूं blueprint मेरा नाम है बच्छे मालो मेरा नाम है मुझे बताओ कि मैंने assets कितने का लिया 280 का लेकिन 280 का assets लेकर आया और payment 3 lakh 15,000 कर रहा हूं जड़ा बताओ पता है सुनो ध्यान से जब किसी के business को मैं लेता हूं ना बच्छे जब किसी के business को एक्वाइर करता हूं यह business है क्योंकि हमने सारे से लोस हो गया इस लोस को accounts में capital loss कहते हैं capital loss सुना मरी बात आपका capital loss हुआ और पता है accounts क्या बोलता है कि capital loss को आप goodwill के नाम से record करना सुना मरी बात मैंने क्या पता है capital loss जो है पूरे accountancy में we record with the name of goodwill account goodwill account मरी बच्छे इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है कि अगर 280 का समान लेकर आया 280 के समान के बतले में मैंने ज्यादा पे किया तो मैं इसको capital loss यानि कि goodwill दिखाऊंगा और goodwill को आप यहां पे debit में दिखाएंगे क्योंकि आपका goodwill यानिकी assets का पढ़ना debit होगा कितने का जी कितना था तूएटी यानिके 35,000 का यह लिखो balancing figure है सरी गुडविल क्यों बोलते हैं आपको बताऊंगा detail Amalgamation chapter में अगर कभी मौका मिला हमें पढ़ने का तो Amalgamation में समझाओंगा बच्चे आज तो सिर्फ इतना ही समझना पड़ेगा आपको कि अगर आपके real value से ज्यादा मैं पे करता हूं अगर मैं आपके real value से आपको ज्यादा पे करता हूं तो वह मेरे लिए loss हो जाएगा accounts में ऐसे loss को capital loss कहते हैं और पूरे accountancy में capital loss को goodwill के नाम से दिखाते हैं सर goodwill तो reputation होता है हां मचे वो भी होता है और ये भी होता है accounts allow करता है क्यों मैं वहां बताऊंगा फिलाल आप यहाँ copy कर लो लिख दो यहाँ पे being being business business purchased आपने purchase किया from क्या नाम है उसका vendor का sir वाधवा and company तो लिखो यहाँ पे वाधवा and company को आपने क्या क्या प्रचेज क्या यह काम पूरा हमारा हो गया first entry complete now come to second entry दूसरी entry पर मैं आता हूं ध्यान से मेरी बात सुनना मिरे बच्छे अब वाधवा and company का payment करना है पिछले वाले question में vendor था तो vendor रेविड क्या था अगर वो नाम क से पुकारूंगा नाम अगर नहीं जानता तब तो लड़का यह लड़की बोलूगा समझने मेरी बात यहाँ पे तो इस वर मैं आपके नाम को जानता हूं नाम से पुकारूंगा ठीक है तो आव ना मुझे वाधवा and company को कितना payment करना 315 यह payment करना है मुझे बताए कोशन मे होड़ा किसची पर हो रहा है सर्फ प्रीमियुम पे तो तो सेक्यूर्यटी प्रीमियुम आकाउंट तो सेक्यूर्यटी प्रीमियुम आकाउंट आपने यह record किया ठीक है और मैं एक बार narration का चोड़के मैं पहले आपको working कर दूंँ लिखी हैं परर की नॉट नॉट नुट चेक करता हूँ आखिर कितने नंबर ओफ डिवेंचर से यहां पर देने पड़ेंगे अगर मुझे 3,15,000 का पेमेंट करना मेरे बच्चे कहता है कि एक डिवेंचर आपका 100 का है और इशू और फाइप प्रीमियम यानि के 105 के रेट से आपका कितना आ गया चेक करो I think 3,000 आ रहा होगा 3,15,000 divided by 105 यह आगया आपका 3,000 हाँ जी तो 3,000 डिवेंचर से यहां पर क्या किये जाएंगे इशू किये जाएंगे बताओ डिवेंचर में कितना हो जाएगा सुर्थ 3,000 डिवेंचर मुल्टिप्लाइड बई आपका 100 यह अमाउंट आगया 3,000 का यह अमाउंट आगया 3,000 का और यहां प्रिमियूम के आगय में 3,000 डिवेंचर मुल्टिप्लाइड बई 5 मेरे बच्चे 5 प्रिमियूम का आपने कसम कहा था कि फेस वैलू ही डिवेंचर के आगय रिकॉर्ड होगा बाकि अमाउंट प्रिमियूम के आगय में लिजे और कुछ भी लिख सकते हैं मैंने कहा था ना परचेज आप ऐसे लिख दो आप लिख सकते हो कि 3,000 डिवेंचर इस इस परचेज प्रिमियूम अफ इतना कुछ भी कर सकते हैं कोई फरक नहीं पड़ता आप लिज कोपी कर लो फर्स एंट्री एंड सेकर एंट्री हमारा हो गया क कोशनबर 2 भी खतम हो गया आपके एक्जाम में जितनी बाते बता रहा हो उससे हटके कुछ नहीं आएगा मैं आपको इसको लिखित देने को त्यार हूँ लिखित आपको इसको द्यान से दे देना है सारे किसे हम कवर कर रहें अच्छा सर अब आउना मैं साथ ही साथ क्यों कोशनबर 3 भी करा तो दो मिनिट का समय लगना है समय लगना है एक पढ़ता ज एक मिनिट इस पार तो 315 था कहता है कि ना ना आप कितना मालो 270 अभी कुछ करना नहीं देखेंगे अभी कोशन आगे पड़ो कहता है कि और जो पेमेंट आपने किया है बाइशू ऑफ 12% डिवेंचर 100 का एट डिसकाउंट ऑफ 10% जो डिवेंचर इशू किये गया है वो 10% डि इसकाउंट पर हुआ है तो आव ना देखते हैं कि डिवेंचर इशू आ 10% डिसकाउंट पर तो एंटरी उसकी कैसे दिखाऊंगा ध्यान देंगे आप यहां पर कोश्च नमर थ्री कोश्च नमर थ्री लिखी यहां पर एंटरी किसके बुक में हो रहा है तो सर इंद बुक और क्या नम है आजी आपका ब्लूप्रिंट्स लिमिटेट हम लोग कंपनी की अकाउंटिंग कल को बड़े बच्छे बन जाएंगे कंपनी में काम करने जाएंगे तो यह एंटरी हमें करना होगा मैं स्टार्ट करता हूं तो तो हमने पहली एंटरी में क्या किया जी कोऊंट डिविटेट ? कितने की बिल्दिंग लिए हमनेoter है ? यह रिलाट और हमने का लिया और इन इमसिन आकाउंट डिविटेट बताईए यह बिल्दिंग लिए है सर 1,50,000 में फृण लिए हमने पास कितने में हमारे पास रिया है ? सुर, और सह लिए बढ फ्रृटिंग चोड़के और हमने क्या लिया लाइबिलिटीज कितने का था 20 था कोई मुझे बताए 3,00,00 का assets 20 के लाइबिलिटी तो net assets मेरे पास कितने काया नेट असेट से 280 का मुझे बताए इस पर 280 के बदले में वादवा एन कंपनी साथ साथ लिख रहें आप आगे पिछल नहीं होना चाहिए वादवा एन कंपनी को मैं कितना पेमेंट करना हूँ 270 इस बार मुझे बताए मेरे पास 280 का समान आए एन 280 के बदले में 270 का पेमेंट करूँ तो मुझे घाटा हुआ कि फाइदा हुआ सर्फ फाइदा हुआ बचे बिजनेस को लेने के टाइम पे घाटे फाइदे जो होते न वो capital loss ये capital profit होता है और मैं आपको बता चुका हूँ कि capital profit जो होता है with transfer to capital reserve account ये 10,000 जो आपका हो गया ये balancing figure नीचे में जो आ रहा है वो आपका capital profit है और capital profit with transfer to capital reserve account बात समझ में आ रही है सर हाँ सर ये बात समझ में आ गई तो लिखो पहले entry complete loss हुआ तो capital loss goodwill लिखेंगे फाइदा तो capital profit capital reserve लिखेंगे सरी बात बता हूँ capital reserve का ना पूरा ठीक से meaning हमें परशानी होता सर ये reserve का क्या मतलब है उसका क्या मतलब है आप चिंता नहीं करो मैंने एक capsule त्यार किया है theory का जिसमें reserve के बारे में भी सारी बाते आपको बताई है एक एक detail discussion के साथ तो आप उस class को जो पढ़ेंगे तो आप इस question को solve करें लिजे पहला entry complete होगा हमारा now entry number two वादवा एंड कंपनी को हमें payment करना है तो वादवा एंड कंपनी अकाउं डेविटेट कितना payment करना है 2,70,000 लिखो नहीं यहां पर 270 270 मुझे बताओ क्या दिया हमने इनकोजी payment के बदलने में सर आपने यहां पर जो इशू किया है वो डिवेंचर किया सर लेकिन इसवाट डिसकाउंट पे है तो ठीक है ऐसे क्यों बोलो आप जानते हो तो हो डिसकाउंट पे इशू किया हमारा expense हो गया expense बढ़ना debit होगा तो discount on debit कर दीजे और तू कितना percent diventure है तो 12% diventure ठीक है तो 12% diventure account प्रीमियम तो create हो जाएगा और discount तो debit हो जाएगा narration का जगा छोड़के लिखो यहाँ पर working notes number one इस question में कितने number of diventure examiner को हमें दिखाना होगा क्या हाँ बचे आप उनको समझाना कि हमने diventures कैसे निकाले है तो 2,70,000 का payment करना है जो बताओ एक diventure कितने का है 100 का कितना discount 10% तो कितना हो जाएगा 90 रुपिज के इसाफ से यह 3000 diventures आपका निकल के आगे है यह coincidence है कि यहाँ भी 3000 और यहाँ भी यह मत समझना कि दोनों हमेशा equal आएगा बचे कुछ भी आ सकता था खेर हमें तो entry बताना है diventure के आगे we always record face value 3,000 into 100 कितना amount आगे आपका 3,00 discount कितना हो जागा जड़ा बताओ तो सुर्फ 3,000 multiplied वे आपका यहाँ पर 10 यह कितना हो गया 30,000 का amount यह लिजे entry complete हो गया वाधवायन company debit discount and issued debit to diventure account और लिखोने narration यहाँ पर being being 3,000 diventures issued issued at 10% discount कुछ में लिख सकते हैं मैंने कहा है क्या फ़रक बढ़ता है entry हमारी complete हो गए आप समझ रहो कि मैं इससे बोले जा रहा हूँ नेसर हमें समझ में आ रहा है सर यह कौन सा topic चल रहा है for consideration other than cash simple simple बात है यहां पर कुछ नया चीज़ है नहीं समझाने को हाँ examiner अगर अपने हद को cross करेगा examiner अगर अपने हद को cross करेगा और वो आपको परशान करने की अगर कोशिश करेगा तो मैंने बच्छे वो एक step आप से और आगे जा सकता है मैं इसको मिटा दूँ मिटा दो पर कोई जोड़त नहीं मिटाने का मैं यहां भी बता सकता हूँ मैं बच्छे अगर examiner थोड़ा सा अपने हद को cross करेगा और वो चाहेगा कि थोड़ा आपको फसाद हूँ तो वो आपके examiner कोशन पर फोर्थ को बनाएगा कई बच्छे करते हैं फोर्थ आपको क्या बताता है सुनी मरी बात अब सुनी मरी बात फोर्थ कोशन क्या बताता ह फोर्थ कोशन मिल आपको फिर हाँ पढ़ो ना क्या बता रहा है जी डबलू के लिमिटेड ये कैसा नाम है मत जाओ जक्कर में बस एसेट नाम है परशेज एसेट फोर फिप्टी का और लाविर्टी टेक ओवर किया बच्छे थर्टी फाइब थाउजन का ऑफ के एल एम ए आपका यहाँ पर पहली एंट्री नंबर ए या वन कुछ भी लिख सकते हैं एंट्री पहले बताओ किसके बुक में हो रहा है सर इन दे बुक ऑफ क्या नाम है कंपनी का जिसने परशेज किया जी डबलू के लिमिटेड बताइए आपने एसेट्स को परशेज किया तो हम डे अगर हमने उनकी लाबलिटीज परशेज किये तो लाबलिटी हमारी बन गई कितने की लाबलिटी है सर 35,000 अच्छा बताओ इसके बदले में हमें के ल, MN कंपनी जो हमारा विंडर है उसको कितना पेमेंट करना है सर कोशन कहता है कि 4,000 का माउंट लिजे 4,000 का माउंट मु सर 4,000 अगर 4,000 के बतले में 4,000 का पेमेंट किया तो मुझे घाटावा की फायदा हुआ सर फायदा हुआ कहां जाएगा तो आपने लिखा कितने का फायदा हुआ 15,000 और एक्जाम में इतना थोड़े सोचना है अगर उपर में बैलनसिंग फिगर आ गया तो गुडविल कह देना नीचे में आ गया तो क्या मैं आपको समझा चुका हूँ आए अब मुझे यहां पे के ल, MN कंपनी का पेमेंट कर कहता है कि सेकलन पढ़ रहे हैं सेकलन फोर लेक्स के बाद सेकलन पढ़ रहे हैं कि परचेज प्राइस वाच पेड़ वाई इशू आफ रूपीज हंड्रेड ट्वल परसंट डिवेंचर्स एट प्रीमियूम ऑप 10 परसंट अच्छा हमने यहां पे 100 का डिवेंचर्स कब बताओ एंटरिज क्या निकल के आएगा मेरी बात सुनो अभी दिवाम कोई सोचना नहीं मेरी बात में सुनो हमने इनका फोर लेक्स का पेमिंट करना है कोशन कहता है कि जो पेमिंट करना है वो डिवेंचर देखे क्या नाम था डिवेंचर का सट टूल परसंट डिवें एकाउंट पे जादा प्राइशू किया था ना आपने और पर फिर न काम करना इसके आगे तींचार लाइन जगा चोड़ कर तीन चाला जागा लिखो मेरे सार वर्किंग नूट नमबर वन एक बाच्छे करते हैं आखिर नमबर ओफ डिवेंचर मुझे कितने इसू करने पड़ेंगे अगर फोर लैक्स का मुझे पेमेंट करना मेरे बच्चे और एक डिवेंचर विए इसूइंग पोईन्ट 3 6 363 16 00 यही किलतें चला जा रहा रहा है यह क्या यह तू फ्रेक्शन में आ गया च्टर में अब मैं क्या करूं यह फ्रेक्शन में आगए संदीवेंचर बालत मीं ने क्या है क्रों पता क्या करना होगा जब ड्यूवथ कर दो आप यहां पे डिवेंचर में, जो exact number आएगा, और जो fraction निकल के आएगा ना बच्चे, इसका payment आप कर देना cash में, सुनने मेरी बात, जो number आएगा, जो exact number आएगा, उसका payment आपको डिवेंचर देना है, और जो fraction आएगा, that should be paid in cash, never be rounding of it, कभी rounding of नहीं करते हैं, याद रहे कि बाद, सर हांसर, तो देखो मैं क्या करूँगा, हाँ, cash भी तो देना है, तो two cash ना करके two bank कर देना है, cash भी लिख सकते हैं, आप अपर generally company dealing banks होते हैं, तो बैंक कर देना आपका, ये premium के आगे मरे बच्चे, 3636 into आपका 10, 10 रुपे का premium है, 36360, और जो bank से payment करेंगे, यादि कि 0.363636 dotted जो निकलते आ रहा है, into आपका, सुनो मरे बात, अगर मैं आपको एक debenture दूँगा, तो 110 का है, अगर मैं fraction payment करूँगा मरे बच्चे, तो वो भी 110 के हिसाब से, और ये जब multiply करोगे, तो ये 40 आजाएगा, जो इसके बीज़ का, इसका और इसके बीज़ का gap होगा, पक्का है, आप check कर लो, जब ये पूरा, पूरा कल्कुटर लिखो end में, end तक, और आप 110 से multiply करो, तो same amount निकल के आएगा, rounding up में 40 रुपेज का amount, entry हमारे complete हो गया, entry हमारे complete हो गया, आप समझरों में क्या बोलना हूँ, अरे मैं बूछ आप समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है, सर आ रहा सर, लेकिन सर आपने इसको 110 से क्यों multiply किया, क्योंकि अगर मैं आपको एक diventure दूँगा, एक diventure, तो 110 का है, अगर मैं इसके टुकडे का payment आपको करूँगा, cash में, तो वो भी मुझे 110 के इसाब से ही देना पड़ेगा, क्योंकि मुझे पता है कि आप उस diventure को जो बेचो गए तो 110 आपको मिलेगा, तो cash लो चाहे diventure लो 110 के इसाब से करना होगा, आई बात समझ में, अच्छा सर ठीक है, लेकिन सर, इस question में, third line में लिखा हुआ है, पढ़ो 40 रुपे का है, सर इसका क्या है, मेरी बात सुनना, इस question में मुझे कह दिया कि डिवेंचर से जो इशू किया गया हो 110 के इसाब से, कोशन ने कह दिया 110 के इसाब से, तो हमने यहां पर 110 माना, अगर question यह rate ना बताता, rate ना बताता, तो मैं 140 यानि के 140 से डिवाइड करता, क्य इशू क्या किस rate से, तो market price, यानि कि 140 के rate से मानता, फिर मैं 140 से डिवाइड करता, नंबर निकालता और फिर मैं काम करता, बड़ क्योंकि कोशन ने आपको कह दिया है, कि नेजी डिवेंचर 110 की साब से इशू होगा, 10% premium पे, तो फिर question के instruction को फॉलो करना पड़ेगा, इसका मतलब कि इस question में 140 का figure सिर्फ आपको confuse करने के लिए और दूसरा कोई भी motive नहीं है, आई बात समझ में, सरहां सरहां, बात समझ में आई, तो मुरे बच्चे, आज हमने आपका ना दो टॉपिक खतम किया, issue of adventure के अंदर में, for cash and for consideration other than cash, मुझे नहीं लगता कि कोई point बचा है, या कोई issue अलग से आपका दिमाग में create हो सकता है, फिर भी create हुआ, तो हम most welcome है, आपके doubt session में आपने क्या करना है, वो सवाल मुझे से पूछने है, बिना किसी शरम के, बिना किसी जीजा के, मैं हमेशा आपके लिए खड़ा हूँ, और सिर्फ आपके लिए खड़ा हूँ, हम अगली क्लास में बागी के जो इनके topics बचके बचे उनका discussion करेंगे, फिर issue डिमेंचर पूरा finish करेंगे, तब तक आप सबको bye bye data, bye bye data and thank you बचो, thank you जी. झाभके पुम, आपके बच्चर आपके बचार क कैसे, एक मैं बचके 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 इनका according toATE Coin.